तो <laughs> तो आपने टाइटल तो देख लिया होगा, तो हम बना ले एक सेकंड ग्रीटिंग पहले। ओके, नमस्कार दोस्तों, की हालात। तो आपने टाइटल तो देख लिया होगा, हम बना रहे हैं 3D Cube और मैंने सोचा 3D Cube थोड़ा सिंपल हो रहा है तो उसको थोड़ा चैलेंजिंग बनाने के लिए फ़ोन में बनाते हैं। वैसे थोड़ा तो चैलेंजिंग हो गई फ़ोन में बना रहे तो, क्योंकि लैपटॉप का बड़ा स्क्रीन, फ़ोन का छोटा स्क्रीन, मतलब थोड़ा बहुत चैलेंजेस तो आएंगे ही। तो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आ गया हूँ अपने फ़ोन की स्क्रीन पे और मैं यूज़ करने वाला हूँ ए कोड का। तो ये थोड़ा थोड़ा वी एस कोड की तरह आप यहाँ पे एक्सटेंशन इंस्टॉल कर सकते हो और यहाँ और यहाँ पे आप अपना फोल्डर ओपन कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे एक फोल्डर ओपन कर लिया अपने फ़ोन में बना के कोडिंग नाम से। तो यहाँ पे एक फ़ाइल बनाता हूँ मैं, और जिसका नाम रखता हूँ मैं three D cube dot H T M L. And मैंने इसको थोड़ा इजी बनाने के लिए अपना कीबोर्ड कनेक्ट कर लिया फ़ोन से। थोड़ा सिंपल हो रहा है तो उसको थोड़ा चैलेंजिंग बनाने के लिए फ़ोन में बनाते हैं।
कोई सेंस है इस बात की?
ये साइड मेन्यू को हाइड करता हूँ मैं यहाँ पे। तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे बनाता हूँ अपना HTML, then फिर हेडिंग, देन फिर टाइटल। टाइटल में रख देते हैं 3D Cube. देन उसके बाद यहाँ पे आते हैं बॉडी के अंदर और फिर बॉडी में सबसे पहले मैं यहाँ पे एक डिव लगाता हूँ, डिव, और इसका क्लास रखता हूँ मैं कंटेनर। देन इस कंटेनर के अंदर आता हूँ, देन यहाँ पे एक और डिव बनाता हूँ मैं और इसकी क्लास रखता हूँ मैं यहाँ पे क्यूब। एंड उसके बाद हमें यहाँ पे क्यूब की छः साइड चाहिए, तो यहाँ पे मैं छः डिव और बनाऊँगा। तो यहाँ पे डिव बनाते हैं जिसकी क्लास रखता हूँ मैं साइड, और इसको मैं यहाँ पे छः बार कर देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः। देन उसके बाद यहाँ पे इसकी एक और सब क्लास डिफाइन कर देते हैं जिसकी मान लो ये टॉप हो जाएगा, टॉप वाली साइड क्यूब की, और ये यहाँ पे बॉटम वाली साइड, ऐसे ही यहाँ पे ये फ्रंट एंड ये हमारा बैक, एंड ऐसे ही आप समझ गए होंगे कि हमारा होने वाला राइट और ये होने वाला है हमारा लेफ्ट। तो अब जाते हैं अपने CSS के अंदर। तो उसके लिए मैं यहाँ पे जाता हूँ हेड टैग में और यहाँ पे स्टाइल टैग लगाता हूँ और फिर यहाँ पे सबसे पहले डॉट कंटेनर कंटेनर और इसको मैं यहाँ पे विद दे दूँगा अपनी हंड्रेड व्यू विद, और ऐसे ही हाइट में दे दूँगा यहाँ पे इसको मैं हंड्रेड यू एच।
देन उसके बाद यहाँ पे डॉट क्यूब क्लिक करते हैं। यार ये कैपिटल क्या हो गया, ऑटो करेक्ट मत हो, डॉट क्यूब। और फिर इसको मैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए विद दे देता हूँ। मैं मान लो मेरे को अपना क्यूब बनाना है 200 पिक्सल का, एंड मैं यहाँ पे क्यूब बना रहा हूँ तो हाइट और विड्थ दोनों सेम रहेंगी, तो यहाँ पे भी दो पिक्सल कर देता हूँ। तो आप अपने हिसाब से जो है हाइट और विड्थ कस्टमाइज़ कर सकते हो। देन यहाँ पे इसको विजिबल करने के लिए अभी फ़िलहाल के लिए मैं यहाँ पे इसको बैकग्राउंड कलर दे देता हूँ ब्लू। देन यहाँ पे करता हूँ उसको सेव, कोडिंग वाले फोल्डर में करना है मेरे को। तो मैं क्या करता हूँ, इसको चलाने के लिए बैक जाता हूँ, ओके, और जाता हूँ यहाँ पे माई फाइल्स में, अपने कोडिंग वाले फोल्डर में, और इस वाली फाइल को अपने ओपन करता हूँ three D cube dot H T M L वाली को क्रोम से। तो ये अब कुछ ऐसा आ रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, अपनी स्क्रीन को स्प्लिट कर लेता हूँ, तो एक साइड ये क्रोम हो जाएगा और एक साइड मेरा कोड एडिटर हो जाएगा। बढ़िया। और मैं अपनी कोडिंग वाली स्क्रीन को थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ, थोड़ा छोटा, हम्म, बस। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले अपने इस क्यूब को जो है सेंटर में लाऊंगा। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे डॉट कंटेनर में जाऊँगा और यहाँ कर दूँगा अपना डिस्प्ले फ्लैक्स। तो सेंटर सेंटर में लाने के बहुत तरीके हैं, जैसे कि मार्जिन ऑटो कर दो क्यूब की फ्लेक्स करने के बाद तो अपने आप सेंटर में आ जाएगा, या फिर मैं कर सकता हूँ यहाँ पे जस्टिफाई कंटेंट सेंटर एंड मैं सेव करके रिलोड करता हूँ। तो अब जो ये विद में जो सेंटर में आ चुका है, उसको हाइट में भी सेंटर में लाने के लिए उसके लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पे कर दूंगा align item centre, then save करके रिलोड करता हूँ। तभी आ गया हमारा सेंटर में। देन उसके बाद यहाँ पे अब ये कलर हटा देता हूँ। तो इस कलर ब्लू का मैं यहाँ से हटा देता हूँ और यहाँ करता हूँ बॉर्डर, मेरे को यहाँ पे दो पिक्सल की आ, दो पिक्सल सॉलिड ब्लैक कर दो। देन सेव करके रिलोड करता हूँ। तो ये अब कुछ ऐसा आ रहा है। देन मैं क्या करता हूँ, अपने क्यूब को थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ ताकि व्यू सही से आए। तो जब हम इसको बनाए तो व्यू ठीक से आए, इसलिए मैं यहाँ पे रोटेट कर रहा हूँ उसको। तो रोटेट करने के लिए यहाँ पे ट्रांसफॉर्म रोटेट एंड रोटेट में मेरे को यहाँ पे एक्स में कर दो माइनस का पैंतालीस डिग्री और रोटेट वाई में कर दो पैंतालीस डिग्री। अब मैं यहाँ पे इसको सेव करके रिलोड करता हूँ। तो अभी कुछ ऐसा हो गया। देन अब इसकी बाकी साइड बनाते हैं क्यूब की। तो सबसे पहले मैं सब में जो इसकी हाइट और विड्थ डिफाइन कर देता हूँ। तो यहाँ लिखूँगा डॉट साइड और यहाँ पे इसकी विड्थ, विंडोज़ नहीं विड्थ, यहाँ पे सौ पिक्सल, सॉरी हमारा क्यूब दो सौ पिक्सल का है, सॉरी सॉरी दो सौ पिक्सल ऐसे यहाँ पे मैं जो है हाइट डिफाइन कर दूंगा 200 पिक्सल। देन उसके बाद सबसे पहले टॉप वाली साइड बनाते हैं, तो यहाँ लिखता हूँ मैं टॉप, और यहाँ पे टॉप के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैं इसका बैकग्राउंड कलर डिफाइन कर देता हूँ ताकि ये विजिबल हो जाए। तो बैकग्राउंड कलर मैं रैंडमली कोई भी आर जी बी का कलर ले लूँगा, मान लो तेईस, थर्टी फोर, फिफ्टी सिक्स। अब मैं यहाँ पे इसको सेव करके रीलोड करता हूँ, तो ये हमारे टॉप वाली साइड आ गई। तो अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे इस टॉप वाले को थोड़ा ट्रांसफॉर्म करूँगा, मतलब शिफ्ट करूँगा ऊपर की तरफ को। तो यहाँ लिखूँगा ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट, ट्रांसलेट, मैं इसको यहाँ पे ट्रांसलेट करूँगा वाई एक्सेस में। तो यहाँ पे मैं इसको वाई एक्सेस में ट्रांसलेट करूँगा अपना मतलब सौ पिक्सल। मतलब मेरा अगर क्यूब दो सौ पिक्सल का है तो मेरे को यहाँ पे इसको सौ पिक्सल जो ऊपर ले जाना है, तो यहाँ पे ले जाऊँगा इसको सौ पिक्सल ऊपर। तो ऊपर ले जाने के लिए यहाँ पे नेगेटिव वाई, नेगेटिव में देना होगा। देन सेव कर रिलोड करता हूँ, तो मेरा ये चले गया सौ पिक्सल ऊपर। तो ट्रांसलेट करने के बाद हम क्या करेंगे, अब उसको हम रोटेट कर देंगे एक्स में। तो एक्स में कर देंगे हम इसको 90 डिग्री का, ताकि ये सपाट हो जाए टॉप में। देन इसको यहाँ पे मैं सेव करता हूँ, रीलोड करता हूँ। ओके, ये गायब हो गया। हमें क्या करना होगा, यहाँ पे क्यूब पे जाना होगा और सबसे पहले तो यहाँ पे इसकी पोजीशन डिफाइन नहीं करिए, पोजीशन रिलेटिव कर दो। एंड यहाँ पे इसका ट्रांसफॉर्म स्टाइल बता दो, ट्रांसफॉर्म स्टाइल जो कि होगा हमारा प्रिजर्व थ्री डी। देन यहाँ पे साइड में आते हैं और यहाँ पे इसकी पोजीशन कर देते हैं एब्सोल्यूट। देन यहाँ पे इसको मैं करता हूँ सेव और यहाँ पे करता हूँ रिलोड। तो यहाँ पे हमारा टॉप पे सपाट हो जाएगा। तो देन फिर ऐसे ही बना लेते हैं, यहाँ पे हम बैक का बना लेते हैं, पीछे से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बैक का बनाते हैं, तो फिर डॉट बैक के बाद डॉट बैक, यहाँ पे इसका बैकग्राउंड कलर कर देता हूँ कोई भी रैंडमली बैकग्राउंड कलर। देन उसके बाद यहाँ पे इसको हम ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले इसको हम जो है ट्रांसलेट करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे इस बार हमको, तो इस बार हम इसको ट्रांसलेट करेंगे जेड एक्सेस में। तो जेड एक्सेस में हमें इसको थोड़ा पीछे भेजना है सौ पिक्सल, तो माइनस सौ पिक्सल, और बस इतना ही करना है, इसमें रोटेट करने की ज़रूरत है नहीं। तो मैं इसको यहाँ पे सेव करके रीलोड करता हूँ, तो ये पीछे सेट हो जाएगा। तो फिर ऐसे ही करते हैं हम अपना जो है राइट के लिए, तो डॉट राइट, और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर लगाता हूँ सबसे पहले, और यहाँ पे मैं करूँगा उसको ट्रांसफॉर्म करूँगा, ट्रांसलेट करूँगा एक्स में सौ पिक्सल आगे।
देन फिर इसको यहाँ पे मैं रोटेट कर दूंगा वाई में। हमने जब टॉप बना रहे थे तो एक्स में रोटेट किया था, अब राइट और लेफ्ट वाला बना रहे हैं तो हम इसको वाई में करेंगे 90 डिग्री। अब मैं यहाँ पे इसको सेव करता हूँ, रिलोड करता हूँ, तो ये हमारा राइट वाला ही बन जाएगा। तो ये टॉप से ढक रहा है, टॉप वाली साइड से ढक रहा है, इसलिए राइट वाला पूरा दिख नहीं रहा है। देन फिर ऐसे ही बना लेते हैं हम जो है बॉटम के लिए। तो बॉटम यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, देन इसको भी हम टॉप की तरह ट्रांसफॉर्म करेंगे, ट्रांसलेट करेंगे वाई में 100 पिक्सल नीचे की तरफ। टॉप के लिए 100 पिक्सल ऊपर रहा था, यहाँ पे 100 पिक्सल नीचे करेंगे और फिर इसको हम जो है रोटेट कर देंगे एक्स में 90 डिग्री। देन सेव करके रिलोड करता हूँ तो ये बन गया हमारा बॉटम। ऐसे फिर यहाँ पे हम जो है लेफ्ट वाला बना लेते हैं, या फिर पहले फ्रंट वाला बना लो। फ्रंट बैकग्राउंड कलर ट्रांसलेट करना है जेड एक्सिस में 100 पिक्सल आगे की तरफ। देन यहाँ पे इसको रिलोड करता हूँ तो ये आ गया हमारा फ्रंट वाला साइड। देन अब बचा है हमारा लेफ्ट वाला, तो इस लेफ्ट वाले को भी बना लेते हैं। हमें यहाँ पे इसको 100 पिक्सल पीछे ट्रांसलेट करना है। देन यहाँ पे हमें इसको रोटेट करना है वाई में 90 डिग्री। देन इसको सेव करके रीलोड करते हैं तो हमारे यहाँ पे लेफ़्ट साइड भी बन गई। तो ये हमारा क्यूब यहाँ पे बन चुका है और इसको थोड़ा डिज़ाइनिंग अच्छी कर सकते हैं और यहाँ पे इसकी शैडो भी डाल सकते हैं और एनिमेशन भी तो डालते हैं। तो सबसे पहले ये बीच में जो क्यूब का बॉर्डर आ रहा है ना, अपना मेन क्यूब जो है उसका बॉर्डर जो आ रहा है उसको हटाते हैं यहाँ पे। तो मैं जाता हूँ यहाँ पे क्यूब में और ये बॉर्डर वाली चीज़ को यहाँ पे हटा देता हूँ एंड सबको एक कलर दे देता हूँ पूरी साइड को। तो यहाँ पे साइड में जाता हूँ और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर बी ए मतलब आर जी बी विद अल्फ़ा। तो अल्फ़ा से आप इसकी जो है विजिबिलिटी चेंज कर सकते हो, ज़ीरो मतलब कुछ भी नहीं, वन मतलब है। तो यहाँ पे twenty five comma twenty five comma two और ऐसे ही यहाँ पे आप इसका बॉर्डर भी दे सकते हो, थोड़ा सा पेज सा और ग्रे सा। तो उसके लिए यहाँ पे आर जी बी, तो ये थोड़ा थोड़ा वाइट सा हो जाएगा। देन यहाँ पे इसको सेव करके करता हूँ reload. Okay, colour change of course क्या होगा क्योंकि मैं सभी कलर सभी क्लासेस में कलर ओवर डिफाइन कर रहा हूँ। तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे बैकग्राउंड कलर में बता देता हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है भैया, इसी को मानो, बाकी को और किसी को मत मानो। और मैं इसको रीलोड करता हूँ तो ये चेंज हो जाएगा। एंड बॉर्डर में ऑफकोर्स हमने मिस्टेक कर दी। सबसे पहले हमें यहाँ पे बताना होगा कि विड्थ कितनी है, टू पिक्सल, और फिर यहाँ पे इसको सॉलिड कर देते हैं।
एक मिनट आया। तो ऐसे ही हम जो यहाँ पे कंटेनर का थोड़ा बैकग्राउंड डार्क सा कर देते हैं, मतलब थोड़ा ग्रे टाइप। तो उसके लिए यहाँ पे मैं background R G B two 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 comma two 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 comma two two five, तो ये थोड़ा मतलब पूरा वाइट नहीं होगा पर थोड़ा ग्रे टाइप सा हो जाएगा। और ये साइड साइड में जो मार्जिन आ रही है उसको हटा देते हैं। तो मैं यहाँ पे अपने बॉडी को बोलता हूँ कि भाई पैडिंग कर दो ज़ीरो और फिर मार्जिन भी कर दो ज़ीरो। देन उसके बाद यहाँ पे सेव करके रीलोड करता हूँ तो ये साइड साइड से बाउंड्री बढ़ जाएगी। और मैं क्या करता हूँ, शैडो भी डाल देता हूँ अपने क्यूब की। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे जाऊँगा बॉडी के अंदर और यहाँ पे क्यूब वाले डिव के बाद एक और डिव बनाऊँगा मैं और इसकी क्लास रखता हूँ मैं शैडो। और फिर वापस जाता हूँ अपने CSS के अंदर और यहाँ पे डॉट शैडो और फिर इसकी विड्थ कर देता हूँ, मान लो उतनी कर देता हूँ जितनी क्यूब की है, 200 पिक्सल। और फिर हाइट भी इतनी कर देता हूँ 200 पिक्सल। और फिर इसका भी मैं बैकग्राउंड कलर कर देता हूँ ब्लैक। करने के बाद यहाँ पे करता हूँ इसको सेव, रिलोड करते हैं तो यहाँ पे आ गया शैडो। बल्कि ये तो ये यहाँ पे साइड में आ रही है तो मेरे को उसको नीचे डालना है। तो उसके लिए मैं जाता हूँ अपने कंटेनर के अंदर और यहाँ पे बोल देता हूँ flex direction column, then save करके रिलोड करता हूँ तब ये नीचे आ जाएगा। और थोड़ी मार्जिन they देते हैं इसमें क्यूब में। तो मैं यहाँ पे शेडो के अंदर जो है मार्जिन दे दूँगा कि मार्जिन फ्रॉम टॉप कर दो सौ पिक्सल कर देते हैं, सही है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे फ़िल्टर डाल देता हूँ, यहाँ पे फ़िल्टर ब्लर, और यहाँ पे भर के जो मैं ब्लर डाल दूँगा चालीस पिक्सल का, और फिर रिलोड करता हूँ। तो अब ये थोड़ा शैडो टाइप सा लग रहा है, थोड़ा इसको मैं यहाँ पे इसका कलर कम करता हूँ, ब्लैक नहीं थोड़ा ग्रे टाइप होना चाहिए। तो आर जी बी एक सौ बीस कोमा एक सौ बीस कोमा एक सौ बीस, तो ये थोड़ा ग्रे टाइप सा हो जाएगा। हाँ, तो अब थोड़ा ये लग रहा है शैडो सी। देन उसके बाद अब इसमें एनिमेशन भी डाल देते हैं। तो एनिमेशन के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे शैडो के बाद at the rate key frames, then यहाँ पे हमें एनिमेशन का नाम बताना है, तो हमारा होने वाला है रोटेशन एनिमेशन का नाम। देन उसके बाद हम यहाँ पे बता सकते हैं कि ज़ीरो परसेंट पे क्या होगा, ट्वेंटी फाइव पर ऐसे ऐसे। तो उसके लिए यहाँ पे क्या करूँगा मैं, ज़ीरो परसेंट और ज़ीरो परसेंट में क्या करना है, ज़ीरो परसेंट में वही रहेगा, मतलब क्यूब का जो ये इनिशियल रोटेशन है माइनस फोर्टी फाइव और फोर्टी फाइव ये रहेगा ज़ीरो परसेंट पे। तो मैं इसको करता हूँ यहाँ पे कॉपी और यहाँ पे करता हूँ पेस्ट। और ऐसे हमें जो है बाकी परसेंट के लिए चेंज करना होगा, जैसे कि अभी मैंने यहाँ पे ज़ीरो के लिए बना लिया, तो ऐसे मैं यहाँ पे पच्चीस परसेंट के लिए बनाऊँगा, पचास के लिए, पचहत्तर के लिए, सौ के लिए। तो ये हो जाएगा सौ का। Then अब इसमें चेंज कर देते हैं, जैसे कि पच्चीस परसेंट में हमें कोई एक वैल्यू चेंज करनी है, या तो माइनस पैंतालीस से पैंतालीस प्लस कर दो, या फिर वाई में पैंतालीस से माइनस पैंतालीस कर दो। तो मैंने यहाँ पे वाई में कर दिया माइनस पैंतालीस। Then अब इस वाई वाले को कांस्टेंट रखते हैं और एक्स वाले को पॉजिटिव कर देते हैं। Then फिर इस then फिर इस एक्स वाले को कांस्टेंट रखते हैं और वाई वाले को पॉजिटिव कर देते हैं, और फिर वाई वाले को कांस्टेंट रखते हैं और एक्स वाला नेगेटिव हो गया, सही है। Then जाते तो अपने क्यूब के अंदर, क्यूब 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 ये रहा, और यहाँ पे एनिमेशन, यहाँ पे एनिमेशन का नाम रोटेशन, और फिर कितने सेकंड चलानी है, मान लो बीस सेकंड चलानी है, और इन्फानाइट चलानी है, इन्फानाइट और लीनियर में चलानी है। Then इसको यहाँ पे सेव करके रिलोड करता हूँ, तो यहाँ पे हमारा क्यूब में जो एनिमेशन लग जाएगी, रोटेट होना स्टार्ट हो जाएगा। और साथ में शैडो में भी एनिमेशन डाल देते हैं, तो शैडो तो मूव नहीं करेगी, जब क्यूब मूव करेगा तो शैडो कम या ज़्यादा होगी। तो मैं ऐसे एनिमेशन डालनी है कि शैडो कम हो और ज़्यादा हो। तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, इसी के नीचे एक और एनिमेशन बनाता हूँ मैं, at the rate की फ्रेम्स, एनिमेशन का नाम शैडो, शैडो रोटेशन, और फिर ऐसे ही ज़ीरो परसेंट पे क्या करना है बता देते हैं। तो ज़ीरो परसेंट पे इनिशियली रहेगी जो ये है विद और हाइट। तो हमें एनिमेशन में विद और हाइट चेंज करनी है शेडो की, तभी वो शेडो छोटी ज़्यादा होगी। तो उसके लिए यहाँ पे इसको करता हूँ मैं कॉपी और यहाँ कर देता हूँ पेस्ट। तो ये पच्चीस के लिए, पचास के लिए, पचहत्तर के लिए, सौ के लिए, तो ये सौ, नोट हज़ार सौ। तो मैं क्या करता हूँ, पच्चीस परसेंट पे हाइट और विड्थ छोटी कर देता हूँ इसकी। तो वो आप अपने हिसाब से कर लेना, या फिर हाइट को कांस्टेंट करके विड्थ और हाइट विड्थ कम या छोटी करते जाना। मैं तो दोनों छोटी करते जा रहा हूँ। तो यहाँ पे बड़ी छोटी बड़ी छोटी, एक बार हाइट को ऐसे ही छोड़ देते हैं और फिर बड़ी। अब अब जाते हैं वापस शैडो के अंदर, और शैडो के अंदर यहाँ पे एनिमेशन, अपना शैडो रोटेशन, और फिर यहाँ पे बीस सेकेंड, इन्फानाइट और लीनियर, इजी सेव करते हैं और फिर करते हैं रिलोड।
तो हमारी एनिमेशन अब थोड़ी छोटी हो रही है, फिर बड़ी हो रही है। पर कि अब जब क्यूब ऐसा रोटेट कर रहा है ना तो एनिमेशन छोटी होनी चाहिए, बल्कि हमारी एनिमेशन शैडो की एनिमेशन बड़ी हो रही है, पर शैडो हमारी जो बड़ी हो रही है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, इसका उल्टा कर देते हैं। स्टार्टिंग में 200 पिक्सल, यहाँ पे भी 200 पिक्सल ही रहने दे, यहाँ पे 100 पिक्सल कर देते हैं, यहाँ पे 200, देन ओके। अब इसको सेव करके रिलोड करता हूँ। तो जब ये ऐसे घूम रहा है तो चौड़ी होनी चाहिए शैडो, तो चौड़ी आई। और फिर जब ऐसे घूम रहा है तो ये थोड़ी पतली होती जानी चाहिए, पतली हो रही है। और फिर जब ये ऐसे घूम रहा है तो शैडो चौड़ी होती जानी चाहिए, हाँ हो रही है। तो मैंने तो अपने हिसाब से ऐसा लगता है मेरे को ऐसी होनी चाहिए शैडो की एनिमेशन, तो मैंने ऐसी बना दी। तो अगर आपको वो शैडो की एनिमेशन अच्छी नहीं लग रही तो अपने हिसाब से चेंज कर लेना। तो हमारा क्यूब जो है पूरा बन चुका है 3D। और आप यहाँ पे क्यूब के अंदर भी जो है यहाँ पे साइड के अंदर थोड़ा ब्लर डाल सकते हैं, मतलब आप बैक ड्रॉप ब्लर, मतलब पीछे का जो भी है उसको ब्लर कर दो। मतलब मान लो 10 पिक्सल डाल के देखता हूँ, तो आप ये देख लेना आपको ये बैक ड्रॉप फिल्टर डालना है कि नहीं। तो हमारा 3D Cube पूरा बन चुका है। तो इस वीडियो में इतना ही था। तो उम्मीद आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और कुछ डाउट या फिर वीडियो कैसी लगी है बतानी है तो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, वहाँ पे डाल सकते हो, अच्छे अच्छे कमेंट डाल सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एक प्यार ही है किता केड़ा किता।